हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि ribber machine का यूज़ किस तरह से किया जाता है और जब आप इसको यूज़ करते हैं फर्स्ट टाइम तो किन किन चीज़ों का आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। ये मेरा WhatsApp नंबर है, अगर किसी की कुछ भी क्वायरी है, निटिंग मशीन लेनी है या क्लास लेनी है, निटिंग मशीन का कोई भी पार्ट्स जैसे कि कार्ड्स वगैरह आपको लेने हैं तो आप मुझे इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या WhatsApp कर सकते हैं। तो देखिए, ये मेरी ब्रदर की एट सेवन वन की मशीन है और इसको ribber machine को मैंने इसके साथ अटैच कर लिया है। तो ये जो ribber machine होती है आपकी इस तरह से बनी होती है। ब्रदर की कोई भी किसी भी मॉडल की आपकी मशीन है eight two one, eight three one, eight five one, eight eight one, तो उसके साथ ये अटैच हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे इसको मैंने मेन बेड के साथ जो है अटैच किया हुआ है या मेन मशीन के साथ आप क्या लीजिए अटैच किया हुआ है। आप ये तो हमारी वर्किंग वर्किंग पोजीशन में है आपकी। अब अब आपको इस पे वर्क जैसे नहीं करना है तब आप किस तरह से इसको करोगे। तो देखिए, जब आपको यूज़ नहीं करना है तो आपको क्या करना है, ये देखिए यहाँ पर इस साइड में और दूसरी साइड भी इसी तरह से आपका लीवर है, तो इसको आप पकड़ोगे और नीचे की तरफ इस तरह। तो देखिए नीचे आ गई, तो यानी कि अभी ये वर्किंग पोजीशन में नहीं है। हमें मेन मशीन को अपना यूज़ करना है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। अब जैसे अब आपको वर्क करना है, इस पर बॉर्डर वगैरह बनाना है तो फिर क्या करना है, इस तो दोनों हथेलियों से इस तरह से ऊपर की साइड आपको प्रेशर लगाना है। तो इस तरह से देखिए आपकी मशीन जो है इसके साथ अटैच हो गई है। अब ये आपकी वर्किंग पोजीशन पे आ गई है। तो देखिए मशीन की जो नॉर्मल पोजीशन है ये हमारा फाइव पे रहेगा, ये रेड कलर का आ रहा है निशान, ये फाइव पे रहेगा। अब यहाँ पे देखिए पी और एच लिखा हुआ है, तो ये जो वाइट वाला बटन है आपका ये पी पे रहेगा। ठीक है, तो ये नॉर्मल पोजीशन है इसकी। अब आते हैं हम कैरेज की साइड में। तो ये जो आपकी मेन कैरेज है इसमें जो आर्म प्लेट है वो इस पर काम नहीं करेगी। जब आप रिबर का यूज़ करोगे तो रिबर के साथ जो हमारी आर्म प्लेट आई है इसको सेट करना है। तो सबसे पहले तो मैं इसको निकाल दूंगी, फिर इसको सेट करूंगी। तो इस तरह से ये आप दोनों साइड से खोल करके इस प्लेट को निकाल लीजिए। अब देखो यहाँ पर है ना, ये इसको यहाँ पे सेट करना है।
तो इस तरह से सेट हो गया। आपने जैसे भी आप कैरेज सेट करते हो ना, उसी हिसाब से आप इसको सेट कर दीजिए। तो ये कैरेज मैंने सेट कर लिया है। अब ये इतना सब करने के बाद अब आपको टेस्ट करना है कि हमारा कैरेज जो है वो सेट हुआ है या नहीं हुआ है। देखिए यहाँ पे ये भी टेस्टिंग हो जाएगी आपकी कि बेड सेट हुआ है या नहीं हुआ है। तो कैसे आप टेस्ट करोगे, इसको चलाओगे, ये ऑटोमेटिकली इसको कैच कर लेगा। देखिए इस तरह से यहाँ पे, अब ये देखिए दोनों कैरेज आपके जो है एक साथ चल रहे हैं। अब देखिए अगर ये यहाँ पे इसको कैच नहीं करता है तो इसका मतलब है कि आपकी सेटिंग जो है वो ठीक से नहीं हुई है, तो आप दोबारा से इसको चेक करोगे। और अगर इसको देखिए निकालना होगा तो इस तरह से पुश करोगे नीचे की साइड, ठीक है, यानी कि ये सेट हो चुका है आपका। तो इस तरह से ये आपका सेटअप हो गया, यानी कि जो है मशीन आपकी तैयार हो चुकी है बॉर्डर वगैरह बनाने के लिए, जो भी प्रोडक्ट आप इस पे बनाना चाहते हो। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सिंगल बॉर्डर बनाना सिखाऊंगी। Thank you.
Please मेरे चैनल को subscribe कीजिए और वीडियोस की जानकारी के लिए बेल आइकन दबाइए। Thank you.